अगर आपको LG की inverter AC में कभी भी ऐसे C H zero five error code आए तो आज हम लोग देखेंगे वैसे सी एच जीरो फाइव आने से हम लोगों को क्या क्या चेक करना पड़ेगा।
तो अगर कभी भी सी एच जीरो फाइव आ रहा है, जिसका मतलब है कम्युनिकेशन एरर, वो आने से सबसे पहले आपको चेक करना पड़ेगा कस्टमर के घर में इलेक्ट्रिकल पॉइंट कैसा है, अर्थिंग कंडीशन कैसा है, वोल्टेज कैसा है, हर एक कनेक्शन सही है कि नहीं, ये सब आपको चेक करना पड़ेगा। उसके साथ साथ फाइनली आपको पीसीबी चेकिंग jig से चेक करना पड़ेगा इंडोर का कम्युनिकेशन साइड एंड आउटडोर का कम्युनिकेशन साइड। तो अभी हम लोग देखेंगे पीसीबी चेकिंग jig से कैसे इंडोर का पीसीबी का कम्युनिकेशन सर्किट एंड आउटडोर का पीसीबी का कम्युनिकेशन सर्किट चेक होता है।
तो जैसे कि अभी आप लोग देख रहे हैं, ये है outdoor PCB checking jig LG का, जिसके ऊपर ये पूरा डायग्राम बनाया हुआ है कि कौन सा एरर कोड आने से क्या चेक करना पड़ेगा। तो यहाँ पे जैसे कि आप लोग देख रहे हैं सी एच जीरो फाइव और fifty three I D U communication circuit, जिसके लिए है dip switch number four and O D U communication circuit, जिसके लिए डिप स्विच नंबर आठ का चेकिंग आपको करना पड़ेगा। उसका कनेक्शन जितना भी है वो उसकी साइड में भी दिया हुआ है। अभी देखिए ये पीसीबी चेकिंग jig से सबसे पहले हम लोग इंडोर का कम्युनिकेशन चेक करेंगे। तो इंडोर कम्युनिकेशन के लिए जैसे कि मेंशन है चार नंबर डिप स्विच, तो ये रहा चार नंबर डिप स्विच, इसको ऊपर करना पड़ेगा और बाकी सब स्विच जो है वो नीचे की तरफ रहेगा। तो देखिए ये है हम लोगों का आउटडोर यूनिट का टर्मिनल, जहाँ पे अगर आप देखेंगे ये तीन और एक ये चार, ये चार तार आ रहा है इंडोर की तरफ से। पहले है लाइन, देन है न्यूट्रल, देन है कम्युनिकेशन। ऊपर से भी same line, neutral and communication, ये तीनों जा रहा है आउटडोर की पीसीबी में। तो जैसे कि अभी आप लोग देख रहे हैं, मैंने आउटडोर की जो टर्मिनल है यहाँ पे पहले jig का जो एल है ब्राउन कलर का तार, उसको मैंने यहाँ पे लगाया लाइन में। देन ब्लू कलर का जो है इसमें एन लिखा हुआ है जो कि न्यूट्रल है, jig में न्यूट्रल जाएगा, उसको आउटडोर की टर्मिनल पे न्यूट्रल पे लगाया है। और देन ऑरेंज कलर का जो तार है जिसमें लिखा हुआ है I D you com, इसको हमने लगाया है ये जहाँ से इंडोर यूनिट का जो कम्युनिकेशन आ रहा है यहाँ पे लगाया है। बट पर्पस ये है कि देखिए मैंने क्या किया, ऊपर से जो कम्युनिकेशन आउटडोर पीसीबी में जा रहा था ये वाला तार, इसको मैंने खोल दिया है। इससे अभी क्या हुआ है, इंडोर से जो भी सिग्नल आएगा वो सीधा ये ऑरेंज कलर के थ्रू चला जाएगा jig में। और इसके लिए यहाँ पे एक स्विच भी दिया गया है जिस स्विच को आपको ऑन करना पड़ेगा। प्लस ये ब्राउन कलर का जो केबल वायर है इसमें भी एक स्विच लगा हुआ है जिसको भी आपको ऑन करके रखना पड़ेगा।
जैसा अभी मैंने कनेक्शन दिखाया, ये कनेक्शन हो जाने के बाद आपको मशीन को स्टैंड बाई में डालना पड़ेगा और ये jig बता देगा ये तीनों तीनों एलईडी के थ्रू कि आपका इंडोर का कम्युनिकेशन साइड ओके है कि उसमें कोई प्रॉब्लम है। अभी देखिए मशीन को हम लोग स्टैंड बाई में डाला, जैसे ही स्टैंड बाई में डाला पहले ये ब्लू कलर का एलईडी जला, जिसका मतलब है jig में पावर आ गया। उसके बाद रेड और ग्रीन ब्लिंक करने लगा, इसका मतलब है कि डायग्नोसिस चल रहा है। अभी देखिए ये jig में ब्लू जल रहा है और ग्रीन कलर का एलईडी जल रहा है, इसका मतलब ये बता दिया कि इंडोर का जो कम्युनिकेशन साइड है वो बिल्कुल सही है। इंडोर से जो भी सिग्नल आ रहा है वो बिल्कुल सही आ रहा है। बस आपको जब भी ये कम्युनिकेशन चेक करना है दो चीज़ें ध्यान रखना है। ये jig का जो रेड कलर का जो तार है जिसमें लिखा हुआ है ओ डी you com, इसको ब्लैक टेप करके देना है। और ये जो तार है जिसको हमने ऊपर की तरफ से खोला है कनेक्टर से, जो कि ना आउटडोर पीसीबी में जा रहा था, उसको भी ब्लैक टेप करके देना है फॉर सेफ्टी पर्पस। अभी हम लोग इंडोर कम्युनिकेशन चेक कर लिए, अभी हम लोग चेक करेंगे आउटडोर कम्युनिकेशन सर्किट। इसके लिए सबसे पहले आपको ये चार नंबर डिप स्विच जिसको हम लोग ऊपर किया था इंडोर चेक करने के लिए, उसको नीचे कर दिया। अब आउटडोर कम्युनिकेशन चेक करने के लिए आपको आठ नंबर डिप स्विच को ऊपर करना पड़ेगा। जैसे अभी मैंने यहाँ पे आठ नंबर डिप स्विच को ऊपर कर दिया। अभी इसका कनेक्शन देखते हैं। सबसे पहले लाइन और न्यूट्रल जो पहले हम लोग लगाए थे वैसे लगा हुआ रहेगा। यहाँ पे खाली एक ही चेंजेस होगा, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे आउटडोर का जो कम्युनिकेशन है जो कि ऊपर की तरफ से आउटडोर पीसीबी में जा रहा है वो लगा हुआ है, बट जो कम्युनिकेशन इंडोर से आ रहा था उसको हमने खोल के बाहर कर दिया है और उसी जगह पे एक रेड कलर का वायर हमने लगा दिया है jig का, जिसमें लिखा हुआ है ओ डी you com. इसके साथ साथ आपको ये एल जी एम भी जो jig से आया है इसको भी आपको लगाना पड़ेगा। जो एक खाली कनेक्टर रहता है जहाँ पे लिखा हुआ रहता है एम वी सी jig, वहाँ पे कनेक्ट कर देना पड़ेगा और मशीन को स्टैंड बाई मोड में डालना पड़ेगा। अभी देखिए हम लोग जैसे ही इसको स्टैंड बाई में डाला, देखिए ब्लू कलर का एलईडी आया, मतलब jig में पावर आ गया। उसके बाद रेड और ग्रीन ब्लिंक करने लगा, मतलब वो चेकिंग कर रहा है। अभी देखिए जैसे कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे ब्लू भी जल रहा है और ग्रीन जल रहा है, रेड बंद हो गया है। इसका मतलब इसका आउटडोर का जो सर्किट है वो भी ओके है। और जब आउटडोर पीसीबी को चेक करेंगे उसी टाइम भी, भी आपको और एक चीज़ ध्यान रखना है, ये जो I D you com है इसको भी ब्लैक टेप करके रखना है। और जो तार को हम लोग खोल दिए थे, जो।